समयाभाव पहले दिखाई दे रहा हैं मैं बहुत जादे समय ना लेते हुए कुछ दो चार मुक्तक कक्छान एक गीत पढ़के स्थान लेता है आप आप नुवान में आपके पाद बहुत समय होगी नहीं आज का समय नहीं होगा बस कुछ बड़े बड़े और हमारे भाई बैठे हुई है उसके परचे के चार पक्तियां पढ़के का वियात्त्रा शुरू करता हूं मैं बनारस से सथा जनपत जन्दवली उससे सुदूर गाउं चकियाह का निवासी हूं वहीं से काव्यात्रा जुरू करता हूँ, गाउं की बात करता हूँ, चार टबतियों में सुनियेगा, कि गाउं की गंध लेके आया हूँ, गाउं की गंध लेके आया हूँ, प्रीति अनुबंध लेके आया हूँ, मीत जोगीत गुंगुनाए मधूँ, प्रीत मीत जोगीत गुंगुनाए मधूँ, रीत के छंद लेके आया हूँ, रीत के छंद और उस आराधी को नमन करता हूँ, चार पक्तियों में जिनको लिख करका कर कविकुल्ट्रेस्ट वो स्वामी तुलसीदा समर हो गए, उनके लिए चार पक्तियां पिरोता हूँ, सबसे सब काम हो नहीं सकता, सबसे सब काम हो नहीं सकता, सब का वो नाम हो नहीं सकता, त्याग एस्वर महल के बैभाँ, त्याग एस्वर महल के बैभाँ, हर कोई राम हो नहीं सकता, हर कोई राम हो नहीं सकता, हमारा दायत तो बनता है, हम मंचों से कुछ अच्छी बातें करें, यह पत्रकार संग का यह पडार कर भुवन इसमित हैं, हम कितने भी कलमकार हैं चाहे कभी, लेखक, सायर, पत्रकार, सभी की तरफ से यह चार पक्तियां आपके स्वर्भता हूं, सिखर को सुनने से साधे, उसे संघर्स लिख देना, किसी घर को सुन्य से साधे, उसे संघर्स लिख देना, परिस्त्रम को ही जीवन का परमुत कर्स लिख देना, हसी हरगिज नहीं लिखना कि जिससे दर्द हो पैदा, हसी हरगिज नहीं लिखना उसे जो दर्द दे जाए, खुसी से गैर भी खुस हो उसे ही हर्स लिख देना, बहुत बहुत आवार और हम क्या करते हैं, हमारे पुरसार्थ का हमारे उपर हमारा प्रत्फल क्या मिलता है, कर्म और भागे की पक्तियों को पिरता पिरोता हुआ, एक छंद मिलेधित करना चाहता हूं, मंज का विसेर ध्यान आशिरवाद चाहूंगा, कि पारस को क्या पड़ी पर खे कौन सोना यहां कौन कासा बनेगा, पारस को क्या पड़ी पर खे कौन सोना यहां कौन कासा बनेगा, सीपुन जानता कौन से बारिस बूद के मोती का साचा बनेगा स्वाती से मोती और लोह से कंचन भाग से भाग का पासा बनेगा भक्ती मेलीन सुदामा बनेगा तो क्रोध की ये दुर बासा बनेगा भक्ती मेलीन सुदामा बनेगा और गीत के लिए बुलाया गया हूँ छोटा सा गीत पढ़ता हूँ उसकी भूमका में चार पक्तिया और पढ़ने का आदेश मारता हूँ अभी भाई निरज पांडे ने ओज की बात की सीमाओं से बात कही हम भी उस काजी पुर्जनपत के उस बीर सपूत को इंगित करते हुए चार पक्तियां पढ़ना चाहता हूँ हम रस्खान की धर्ती भीर अब्दुल्हमीत की धर्ती के हैं हमें कैसे जुड के रहना है कैसे मिल के रहना है किसी बात को केंद्रित करता हूँ मैं गाओं के बगीचे में लगे मेले में घूमाया मैं गाओं के बगीचे में लगे मेले में घूमाया खिलों ने सीटियां रंगीन गुबारों पे धूमाया कई अब दुल हमीदों के दिखे जब हाथ में चिम्टे पकाती रोटियां मा के जले हाथों को चूमाया आपके समक्च गीत आदर सों का गुलसन भारत हम गुलसन की सान हमारा नाम राम रणुमान हमी से प्यारा हिंदोस्तान हमारे गीत के साथ अगर आपकी तालियां रिदम बन जाएंगी तो मेरा अहो भाग्य होगा आप मेरा सायोग करिएगा हाँ कि आदर सों का गुलसन भारत हम गुलसन की सान हमारा नाम राम रहमान हमारा हमी से पूजा हमसे बादत हमी से भजन न जान हमारा नाम राम रहमान हमारा नाम राम रहमान हमारा बन बता हूँ कि जमना जुमन दोनों मिलकर गंगा रोज नहाते हैं जमना जुमन दोनों मिलकर गंगा रोज नहाते हैं खोली पर दोनों घर गुजिया इद पे से वई खाते हैं सरिता की साधी में साहिल के घर से संदूक मिला ननकूने नर्गिस निकाह का जोडा अपने हाथ सिला सभी यहाँ पर मिल जुल रहते सभी यहाँ पर मिल जुल रहते यहीं है अमनो अमान हमारा नाम राम रहमान हमारा नाम राम रहमान और अगला बंध कि अभिवादन के बिविध रूप दुनिया को हम उने दिखलाया अग्रज अनुज सखा गुरु इस्वर सब का मान सिखा पाया नमस्कार सत्स्रीयकाल सास्टांग दंडवत अस्सलाम वाहे गुरू अल्ला ईसु भगवान सभी के सबुललाम हमी है पढ़ते गीता वाए बिल पढ़ते हमी गुरान हमारा नाम राम रहमान हमारा लारा इंदुस्कान हमारा और हमारा समन्न में भाव कैसा है हम अपने साथ प्रकित को भी कैसे जोड़े रखे हैं प्रकित हमारा कैसा सयोग करता है और वहीं से बात कहता हूँ कि काटा भाउरा संगुलाब काटा भाउरा संगुलाब पत जड़ बहार संखिल जाता काटा भाउरा संगुलाब पत जड़ बहार संग खिल जाता चंपा संग चमेली चंदा संग कुमुदिनी का नाता पुर्वाई संग बिजुरी बादल पानी जरना नदियों का इंसानों का धर्म धर्म का रिस्ता मधुर है सदियों का सुख दुख बाटे दोनों मिलकर एक जिस्म एक जान हमारा नाम राम रह्मान हमारा नाम राम रह्मान हमें से त्यारा दी